हेलो एवरीवन, तो आज के इस वीडियो में हम लोग सैनिक स्कूल के बारे में जानने वाले हैं, सैनिक स्कूल एंट्रेंस एग्जाम के बारे में, ठीक है। सैनिक स्कूल एंट्रेंस एग्जाम जिसको हम लोग बोलते हैं all India Sainik school entrance exam, यानी कि अखिल भारतीय सैनिक स्कूल प्रवेश परीक्षा A I double S double E, ठीक है। तो ये आपको पता होगा, शायद नहीं पता है तो मैं बता दे रहा हूं। सिक्स्थ क्लास में और नाइन्थ क्लास में एडमिशन के लिए ये एग्जाम कंडक्ट कराया जाता है, जो कि साल में एक बार कंडक्ट कराया जाता है। सिक्स्थ का भी एक बार और नाइन्थ का भी एक बार, ठीक है। तो एग्जाम का पैटर्न क्या है, एप्लीकेशन कब निकलता है, इसके अलावा एग्जाम होता कब है, और इसके बाद मेडिकल कब होता है, रिजल्ट कब आता है, और एडमिशन का पूरा का पूरा प्रोसेस मैं आपको समझाने वाला हूं इस वीडियो में। साथ ही साथ एग्जाम का पैटर्न भी बताऊंगा, टाइमिंग वगैरह सब कुछ डिस्कस करेंगे, डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। देखो नाइन्थ और सिक्स में दोनों क्लास में एग्जाम होता है, लेकिन in this video we are going to cover only six class. Six class के बारे में हम लोग कवर करेंगे, सारी चर्चाएं करेंगे। इसके बाद वाली वीडियो में मैं नाइन्थ क्लास वाली भी चीजें कवर कर दूंगा, इन्फॉर्मेशन सारी कवर कर दूंगा, ठीक है। So without any any delay let's start with the video. सबसे पहले तो आप ये समझो मोटा मोटी कि ये जो एग्जाम होता है ना, ये चार फेजेस में इस तरह से होता है। कहने का मतलब ये है कि पहला आपका रिटन एग्जाम होगा। रिटन एग्जाम कहने का मतलब ओएमआर बेस्ड एग्जाम होता है, ऐसा कोई सब्जेक्टिव आंसर नहीं लिखना होता है, आपको ओएमआर शीट पे ऐसे गोले भरने होते हैं, है ना। बताऊंगा भी पैटर्न क्या है, वो सारी चीजें बताऊंगा। लेकिन एनटीए यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो है ना, हर एक साल, मतलब हर साल इस एग्जाम को एक बार जो है कंडक्ट कराती है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा। हालांकि सैनिक स्कूल जो संचालित होते हैं वो सैनिक स्कूल सोसाइटी द्वारा संचालित होते हैं, लेकिन एग्जाम एनटीए कराती है, ठीक है। तो पहला जो आपका चरण होता है वो भाई ओएमआर शीट वाला एग्जाम होता है, मतलब आपको कोई नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं देखने को मिलेगी। ओएमआर शीट पे गोले भरने होंगे, कोई सब्जेक्टिव आंसर नहीं लिखना होगा, वो एग्जाम होगा, ठीक है। अगर मैं बात करूं क्वालिफाइंग मार्क्स की तो चालीस परसेंट और चालीस परसेंट क्वालिफाइंग मार्क्स रहते हैं जनरल जनरल बच्चों के लिए, ठीक है। तो क्वालिफाइंग क्वालिफाइंग नंबर निकालने से ही ऐसा नहीं हो जाता कि आप पास हो जाओगे। एक्चुअली इसमें मेरिट लिस्ट बनता है, तो आप ये चालीस परसेंट का कोई मतलब नहीं है, उतनी वैल्यू नहीं है, इस पर ज़्यादा फोकस मत करो। सबसे पहली बात तो ये समझो कि O M R O M R based exam होगा, और इसके बाद जो होगा इंटरव्यू होगा आपका, फिर मेडिकल होगा, और फिर जाके फाइनल मेरिट लिस्ट निकल करके आएगी, ठीक है। अब ये जो एग्जाम होता है लगभग जनवरी के आसपास होता है, मतलब जनवरी के सेकेंड वीक में आप मान लो कि एग्जाम होता है। जब भी नोटिफिकेशन वगैरह आएगा मैं हूं ना, बता दूंगा आपको, ठीक है। तो इसकी चिंता ना करना। ये देखो जनवरी में एग्जाम होता है ये, और इसके फॉर्म भरे जाते हैं वो सितंबर अक्टूबर में फॉर्म भरे जाते हैं, ठीक है। अक्टूबर में मान के चलो इस बार अक्टूबर में फॉर्म जो है आने की संभावना है, तो जब भी आएगा मैं बता दूंगा। तो मान के चलो सितंबर के लास्ट में, अक्टूबर के शुरू में, अक्टूबर के लास्ट लाख तो लास्ट तक तो भर ही दिए जाते हैं फॉर्म, मतलब इससे ज्यादा नहीं होता है, मतलब इससे टाइम जो है इससे आगे नहीं जाता है, ठीक है। तो फॉर्म भरे जाते हैं सितंबर अक्टूबर में। इसके बाद से जो एग्जाम होता है वो है जनवरी में होता है। उसके बाद से जो इसका रिजल्ट आता है वो फरवरी के लास्ट में या फिर मार्च के शुरू शुरू में आ जाता है, है ना। रिजल्ट इस टाइम पे आ जाता है, और जैसे ही रिजल्ट आता है आपका इंटरव्यू होगा, मेडिकल होगा, उसके बाद जो फाइनल मेरिट लिस्ट निकल के आएगी आपकी, वो आपका मेरिट लिस्ट निकल के आएगा वही अप्रैल के शुरुआत में, मान मान के चलो अप्रैल में ही वही आ जाता है, ठीक है। अप्रैल अप्रैल पूरे महीने में ये प्रोसेस चलता रहता है, अप्रैल के लास्ट तक तो आ ही जाता है किसी भी हाल में, ठीक है। तो ये चीजें हैं कि मतलब इस तरह से इसका पैटर्न है, मतलब इस तरह का इसका प्रोसेस है एक्चुअली, है ना। चलो ठीक है, तो अभी देखो।
एलिजिबिलिटी के बारे में बात कर लेते हैं कि एलिजिबिलिटी क्या क्या है। तो एलिजिबिलिटी के लिए अगर मैं सिक्स क्लास की बात करूं तो भाई साहब मेन जो एलिजिबिलिटी एक ही है वो है कि 10 से 12 साल बच्चे की उम्र होनी चाहिए, यानी कि 31 मार्च तक, 31 मार्च तक गिना जाता है, 31 मार्च तक वो 12 साल से ज़्यादा उसकी उम्र नहीं होनी चाहिए और 31 मार्च तक बारह, 10 साल से कम उम्र नहीं होनी चाहिए। तो 10 साल, 10 से 12 साल के बीच उसकी उम्र होनी चाहिए। फिफ्थ क्लास में पढ़ रहा हो, यानी कि फोर्थ क्लास उसने पास कर लिया, फिफ्थ क्लास में पढ़ रहा है। और एक स्पेशल केस बनता है कि सिक्स क्लास के का बच्चा भी अगर इस एज ग्रुप में आता है तो वो भी एग्जाम दे सकता है, लेकिन फिफ्थ से नीचे नहीं, ठीक है। तो ये बस मोटा मोटी एलिजिबिलिटी है, कुछ खास ऐसी रिक्वायरमेंट है नहीं इस एग्जाम के लिए। बाकी सिलेबस वगैरह आपको साथ साथ पढ़ते हुए चलना है, तभी तो एग्जाम क्रैक करोगे। देखो सब्जेक्ट्स की बात करें तो चार सब्जेक्ट पूछे जाते हैं, पहला मैथ्स, दूसरा जनरल नॉलेज, तीसरा लैंग्वेज और चौथा इंटेलिजेंस टेस्ट, ठीक है। तो ये चारों सब्जेक्ट्स में क्या क्या पैटर्न है, मतलब कितने कितने नंबर के क्वेश्चन आते हैं और कुल मिलाकर के कितने कितने क्वेश्चन आते हैं, ये सारी चीजें मैं अभी बताऊंगा। अच्छा हाँ, सब्जेक्ट से एक चीज याद आया कि पेंडेमिक के बाद सारे स्कूल धीरे धीरे खुल रहे हैं, तो आपकी भी पढ़ाई धीरे धीरे ट्रैक पे आ रही है, ठीक है। कितने बच्चे घर से पढ़ाई कर रहे हैं, कितने बच्चे स्कूल जा रहे हैं, तो अभी जो है पूरी तरह से ऑफलाइन चीजें नहीं हुई हैं, आपको घर पे पढ़ना पड़ता है, तो डाउट्स तो आते होंगे ना। तो इसी डाउट्स को सॉल्व करने के लिए अनअकैडमी एक फीचर लेके आ रहा है अपने ऐप में, Ask-a-Doubt फीचर। तो अनअकैडमी का ये फीचर है, उसके ऐप में आप जाओगे अनअकैडमी के ऐप में तो आप कोई भी, कोई भी डाउट पूछ सकते हो किसी भी सब्जेक्ट का, है ना। सिक्स से ट्वेल्थ क्लास तक आपको किसी भी सब्जेक्ट में डाउट आता है, किसी भी टॉपिक में डाउट आता है, तो आप तुरंत अपना डाउट पूछ सकते हो अनअकैडमी के ऐप में, ठीक है। किसके किसके लिए है? सिक्स से ट्वेल्थ क्लास के बच्चों के लिए। करना क्या है आपको, कैसे होगा ये डाउट क्लियरेंस, आपका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हुए हैं सारे सिक्स से ट्वेल्थ क्लास के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हुए हैं। किसी भी लिंक पे आप क्लिक करके वहां पे जा सकते हो, अनअकैडमी का ऐप डाउनलोड कर सकते हो और वहां से अपने डाउट्स पूछ सकते हो। हाँ, और कहानी इधर ही खत्म नहीं होती है। अगर आप पांच डाउट पूछते हो ना, अगर आप पांच डाउट पूछते हो तो सात दिनों के लिए अनअकैडमी का प्लस Subscription आपको फ्री में दिया जाएगा, ठीक है। तो आप प्लस Subscription भी एक तरह से ट्रायल बेस पे आपको मिल सकता है, मतलब पांच डाउट अगर आप पूछते हो तो सात दिनों के लिए आपको ये फ्री में इसका Subscription दिया जाएगा, ठीक है ना। तो जब भी कोई मन में आपके डाउट हो आप जाकर के अनअकैडमी का ऐप यूज करो, उसमें डाउट सारे पूछो, ठीक है। डाउट पूछने के लिए शायद आपको एक कोड की आवश्यकता हो तो आप द्रोण कोड का यूज कर सकते हो ताकि आप फ्री में डाउट पूछने पाओ। कोई भी, कोई भी चीज इसमें अगर लॉक्ड होगी तो अनलॉक हो जाएगी, है ना, द्रोण कोड का यूज करके। इसके अलावा अगर आप द्रोण कोड का यूज करके कोई भी Subscription लेते हो अनअकैडमी का तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा अगर कोई भी पेड Subscription लेते हो तो जरूर से द्रोण कोड का यूज करो अगर आपको Subscription लेना है तो, ठीक है। और ये देख लो सिक्स से ट्वेल्थ क्लास के लिए है, उनतीस से पांच सितंबर, उनतीस अगस्त से पांच सितंबर तक ये डाउट का सेशन मतलब आप चला सकते हो, ये डाउट पूछ सकते हो, उसके बाद ही पूछ सकते हो, लेकिन अभी जो है फ्री में ये पूछने को आपको मिल रहा है। तो ये सात दिनों के लिए, ताकि आपका जो Subscription एक्टिवेट हो जाए एक हफ्ते के लिए, आप ट्राई कर पाओ इसको, ठीक है। तो एक्टिवेट होगा आपका Subscription छह से बारह सितंबर तक, यानी कि एक हफ्ते के लिए। चलो फिर ठीक है, आगे बात करते हैं सब्जेक्ट्स। मतलब सब्जेक्ट्स आपने देखा कि क्या क्या आते हैं, ये सारे सब्जेक्ट्स आते हैं, कहाँ गए? हाँ, ये maths, general knowledge, language and intelligence test. Now you see कि इसमें जो है नंबर ऑफ क्वेश्चन मैथ्स के कितने, 50 क्वेश्चन तीन तीन नंबर के, यानी कि टोटल मार्क्स जो होते हैं आपके 150 मार्क्स, ठीक है, 150 मार्क्स टोटल। अरे ये मार्क्स, ये नंबर ऑफ क्वेश्चन, ये क्या, ये थोड़ा गलत लिखा हुआ है यहाँ पे देखो। तो ये जनरल नॉलेज होता है, 25 क्वेश्चन होते हैं दो दो नंबर के, तो 50 नंबर के ये हो गए। और लैंग्वेज जो होता है 25 क्वेश्चन आते हैं दो दो नंबर के, तो 50 नंबर ये हो गया, ठीक है। इंटेलिजेंस टेस्ट जो होता है 25 नंबर का, सॉरी 25 क्वेश्चंस आते हैं दो दो नंबर के, यानी कि टोटल 50 नंबर के ये हो गए। तो टोटल देखो, टोटल 300 मार्क्स के होंगे, 125 क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना, 125 क्वेश्चन होंगे, 300 मार्क्स के होंगे। आपको टाइम दिया जाएगा ढाई घंटे का टाइम, ढाई घंटे का टाइम मिलेगा। एग्जाम शुरू होता है 10 बजे और खत्म होगा 12:30 बजे, तो ढाई घंटे का आपको टाइम मिलेगा इस एग्जाम में, ठीक है, सैनिक स्कूल के इस एग्जाम में। चलो कुछ और बातें कर लेते हैं, कुछ जनरल चीजें नोटिस देखो। आ, पहली बात तो ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम है, मैंने आपको बता ही दिया है, कोई भी नेगेटिव मार्किंग आपको नहीं देखने को मिलेगी, यानी कि अगर आप कोई क्वेश्चन गलत करते हो तो उसके लिए आपके नंबर नहीं काटे जाएंगे, सही आंसर के जरूर से आपको नंबर मिलेंगे, ठीक है। और ये ढाई घंटे का तो है, मैंने ये बता ही दिया आपको, कुछ बताने की जरूरत नहीं है। मीडियम की अगर मैं बात करूं कि किस मीडियम में एग्जाम ये होता है, तो देखो सिक्स क्लास का जो मीडियम है ना, वो इतनी सारी भाषाओं में आप एग्जाम दे सकते हो, लेकिन नाइन्थ क्लास में थोड़ा सा डिफरेंट है। नाइन्थ क्लास केवल इंग्लिश में होता है, सिक्स क्लास वाले में इतनी सारी मीडियम आप चूज कर सकते हो। देख लो आप, स्क्रीनशॉट इसका लेकर के रख लो, English, Hindi, Tamil, Malayalam, Telugu, Kannada, Marathi, Odia, Gujarati, Assamese, Punjabi, Bengali and Urdu. तो इतनी सारी भाषाएं हैं जिन मीडियम में आप एग्जाम दे सकते हो। अब जैसे कि मैंने यहाँ पे देखो, यहाँ पे बात किया था ना लैंग्वेज सेक्शन, तो जो भी आप वहां से लैंग्वेज चूज करोगे वही लैंग्वेज आपका आएगा। मान लो आपने उड़िया चूज किया है, है ना, तो आपका पेपर उड़िया में आएगा, और और जो लैंग्वेज वाला सेक्शन होगा वो भी उड़िया का ही होगा। हिंदी चूज किया है तो हिंदी रहेगा, इंग्लिश चूज किया है तो इंग्लिश रहेगा। तो लैंग्वेज सेक्शन में जो लैंग्वेज आपने चूज किया है इसमें से, है ना, वही आपका रहेगा। एक खास बात मैं आपको बता दूं कि अगर आप हिंदी या इंग्लिश चूज करते हो तो जो आपका क्वेश्चन पेपर होगा ना वो दोनों मीडियम में होगा, यानी कि हिंदी और इंग्लिश मीडियम में भी, मतलब क्वेश्चन दोनों मीडियम में लिखे होंगे, चाहे इंग्लिश का हो चाहे हिंदी का हो, दोनों में से इनमें से कोई आपने चूज किया है तो। इसके अलावा अगर आप ये सब लैंग्वेज चूज करते हो ना, तो आपका जो क्वेश्चन पेपर आएगा वो इंग्लिश और प्लस इंग्लिश प्लस इस लैंग्वेज में, मतलब इंग्लिश प्लस लोकल लैंग्वेज में, है ना, इंग्लिश प्लस लोकल लैंग्वेज, जैसे गुजराती आपने चुना तो गुजराती और इंग्लिश दोनों चीजों, दोनों लैंग्वेज में पेपर आपका आएगा, मतलब क्वेश्चन दोनों लैंग्वेज में लिखे होंगे। और इंग्लिश हिंदी चुनते हो तो चाहे आप इंग्लिश चुनो चाहे हिंदी चुनो, क्वेश्चन दोनों लैंग्वेज में लिखे होंगे। लेकिन प्रायोरिटी हमेशा देखो, कभी क्वेश्चन में कुछ गलती पाई जाती है ना तो हमेशा इंग्लिश को प्रायोरिटी दी जाती है। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखते हुए चलनी है। कहीं भी कोई डाउट आता है क्वेश्चन में तो इंग्लिश वाला जरूर रेफर कर लिया करें, ठीक है। चलो फिर अभी हमने ये सारी चीजें Class 6 के बारे में बताई। अगर आप सैनिक स्कूल की तैयारी कर रहे हो तो drone school का ऐप आप डाउनलोड कर सकती हो। आप देखो drone school ऐप में नवोदय विद्यालय की और सैनिक स्कूल की जम करके तैयारी हो रही है। यहाँ पे आप जाओगे स्टोर सेक्शन में तो यहाँ पे आपको कोर्सेज देखने को मिल जाएंगे नवोदय विद्यालय से रिलेटेड और सैनिक स्कूल से रिलेटेड। तो प्लीज drone school को जरूर डाउनलोड करें। यहाँ पे कुछ डेमो लेक्चर्स भी दिए हुए हैं, तो आप यहाँ से जाकर के देख सकते हैं, कुछ डेमो लेक्चर्स हैं, है ना, आप वहां पे पढ़ाने का तरीका वगैरह सारी चीजें डिटेल जान सकते हो। यहाँ पे सैनिक स्कूल की तैयारी शुरू हो गई है दो के लिए A I W S double E. तो लिंक्स जो है डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप जाकर के वहां से डाउनलोड कर लेना। अर्जुन बैच drone school का स्टार्ट हो गया है, मतलब नवोदय विद्यालय के लिए। चलो उम्मीद करता हूँ सारी चीजें आपको समझ में आई होंगी। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में कुछ इसी तरह के धमाकेदार इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए अलविदा, धन्यवाद।